दोस्तों, हमारी दुनिया में बहुत से इत्तेफाक होते हैं जो कि कभी कभी हमें सोच में डाल देते हैं और कई बार ये इत्तेफाक इतने रहस्यमय होते हैं जिन पर यकीन करना लगभग नामुमकिन सा हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे ऐसे 5 इत्तेफाक जिन्हें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं हूं आपका होस्ट शुभम और आप देख रहे हैं हमारा channel strange world. Number 5, twin brother met after years. दोस्तों, जिम स्प्रिंगर और जिम लुइस नाम के दो जुड़वा भाई थे जो कि बचपन में ही बिछड़ गए थे। वह जाकर 39 साल के बाद मिले। दोनों के साथ इन 39 सालों में जो हुआ यह जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने मिलने के बाद आपस में बातचीत की जिसमें उन्होंने यह पाया था कि उन दोनों की पत्नी का नाम एक जैसा था जो कि था लिंदा। उन दोनों का तलाक भी हो चुका था। उन दोनों ने दूसरी शादी की हुई थी और उनकी दूसरी पत्नी का नाम भी एक जैसा ही था जो था बेटी। दोस्तों, आपको ये जानकर और भी ज़्यादा हैरानी होगी कि उन दोनों का एक एक बेटा भी था और उन बेटे का नाम भी सेम था जो कि था जेम्स एलन, और साथ ही साथ उनके कुत्ते का नाम भी एक जैसा था जो कि था Toy. Number 4, the twin brother who died exactly the same way. Neville और एरिस्किन एबिन नाम के दो जुड़वा भाई थे जो कि 17 साल की उम्र में ही एक कार एक्सीडेंट में मारे गए। दोस्तों, अब आती है सबसे हैरान कर देने वाली बात। जिस कार ने नेवली का एक्सीडेंट किया उसी कार ने एरिस्किन एबिन का एक्सीडेंट भी किया था, जिसकी वजह से वे दोनों मारे गए। अब चौंका देने वाली बात यह है कि उस कार का ड्राइवर भी वही शख्स था जिसने नेवली का एक्सीडेंट किया और यह एक्सीडेंट सेम रास्ते पर, सेम जगह और सेम टाइम पर हुआ था। यह एक्सीडेंट एक साल के बीच में ही हुआ था। Number 3, the bullet killed a man 20 years after it was shot. एक आदमी जिसका नाम हेनरी जिगलैंड था जो कि टेक्सास का रहने वाला था, उसने अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़ दिया था। उदास गर्लफ्रेंड ने सुसाइड करने का सोचा और ये बात उसके भाई को बिल्कुल पसंद नहीं आई और उसने हेनरी को मारने का निर्णय लिया। जब उसने हेनरी पर बुलेट फायर किया तो वो बुलेट हेनरी को छूकर पीछे एक पेड़ में जाकर घुस गया। अब बात आती है 20 साल के बाद क्या हुआ। दोस्तों, 20 साल के बाद जब हेनरी ने उस पेड़ को काटने का सोचा और उसने कुछ मशीनों का इस्तेमाल से उस पेड़ को काटने की कोशिश की तो उस मशीन की वजह से वह बुलेट पेड़ से एकदम से निकलकर हेनरी के सर में घुस गया, जिससे हेनरी की मौत हो गई। Number 2, Tendulkar and Kohli share the same pattern of scores. दोस्तों, Sachin Tendulkar जी जो कि क्रिकेट की दुनिया के बहुत बड़े प्लेयर हैं, उन्होंने सन 1999 में अपने 1000 रन कंप्लीट किए थे, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 5वें टेस्ट मैच में 19वें ओवर में कंप्लीट हुए थे। अब हैरान कर देने वाली बात यह है कि उसके 15 साल बाद विराट कोहली जी जो कि क्रिकेट की दुनिया के बादशाह हैं, उन्होंने भी अपने 1000 रन कंप्लीट किए थे और वह भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ थे और उन्होंने भी 5th test match के 19वें ओवर में यह काम किया था और वह दोनों 26 साल की उम्र के थे।
Number 1, all the survivor of the ship tragedy had one thing in common. बात है दिसंबर 1660 की। एक जहाज़ डूब गया था जिसमें से सिर्फ एक ही शख्स बचा था और वो था ह्यूज विलियम्स। दिसंबर 5, 1760 में दूसरा जहाज़ डूबा जिसमें से 127 लोगों में से सिर्फ एक शख्स बचा। उस शख्स का नाम भी ह्यूज विलियम था। अगस्त 8, 1820 को भी एक पिकनिक बोट डूबी जिसमें से सिर्फ एक शख्स बचा, उसका नाम भी ह्यूज विलियम्स था। जुलाई 10, 1940 को भी एक ब्रिटिश बोट डूबी जिसमें से सिर्फ 2 लोग बचे और उन दोनों का नाम ह्यूज विलियम्स था। तो दोस्तों ये किस्सा कुछ उलझा देने वाला है, लेकिन यही सच है। दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आपको कौन सा इत्तेफाक सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।